वेलकम व्रेंट आज की वीडियो बहुती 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 इंपर्टन है आज हम जानेंगे के और समस टेकनोलोजी में किसी भी आईडी के लिए पिन कैसे जनरेट करें सबसे पहले हमें किसी भी ब्रावजर पर जाना है उसके बाद ऑफिस्यल वेबसाइट पर जाना है उसके बाद e-gift voucher पर क्लिक करना है कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा यहाँ पर add to card पर क्लिक करना है यहाँ पर amount दिखाई देगी और हमने जो purchase किया है उसके बाद proceed to check out पर क्लिक करना है यहाँ पर हमारे detail डान लिए है नाम आपने आप आजाएगा address, pin, district, state यह fill up करने के बाद हमें यहाँ पर check out पर क्लिक करना है यह मैंने और रेड़ी fill up कर लिया है उसके बाद login करना है login करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा देखिए friends यहाँ हमारी order है proceed to pay पर हमें आप click करना है यहाँ पर बहुत सारे payment option दिए गया है आप online payment भी कर सकते यूपिया से payment कर सकते और भी बहुत सारे यहाँ पर payment के option है उसके बाद हमें देखिए friends यहाँ पर UPI net banking बहुत सारे option यहाँ दिखाई देंगे मैं net banking यूज़ करता हूँ तो मैं SBI का account select करता हूँ देखिए friends कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा अभी मैं internet banking से यहाँ पर जो हमारी amount है वो भेज़ दूँगा तो मैं skip करता हूँ देखिए friends कुछ इस तरह से मैंने amount भेज़ देने के बाद thank you का option आ चुका है यानि कि मैंने यह pin purchase कर लिया है वो भी हमारे shopping wallet में यह amount है वो आ जाएगी चलिए friends फिर से Osmos Technology की official website पर जाते है उसके बाद हमें login करना है logging करने के बाद रोज की तरह हमें dashboard पर click करना है देखिए यहाँ पर जो three lines दीख रही है हमारे left side में उस पर click करके हम हमारे shopping wallet में जो amount हमने transfer की थी वो देखेंगे या official website पर हम गए है और यहाँ पर click करेंगे उसके बाद dashboard पर click करेंगे यह बहुत ही important process है आप video को पुरा देखिए यही सही process है उसके बाद e-pin पर click करेंगे pin details में जाएंगे pin details में जाने के बाद यहाँ पर हमारा एक new pin, unused pin दिखाई देगा top up पर click करना है top up पर click करने के बाद यहाँ पर हमें एक id डालने है id डालने के बाद वहाँ पर नाम आ जाएगा तो आप top up पर click करके उस नाम पर pin generate कर सकते है बहुत ही easy process है तो friends thank you for watching कि अएगे